मोदी का ये प्लान फार डालेगा ड्रैगन का जबड़ा तुश्मन को थर्राने के लिए भारत का मिगा प्लान के के से सीमा पर तूटेगी चीन पाकिस्तान की कमर हमेशा के लिए खाक हो जाएंगे जिन्पिंग के इरादे ये हतियार चला तो फिर नक्षे से मिठ जाएगा पाकिस्तान दोस्तों लदाख में चीन आया तो था घुस पैट के लिए लेकिन अब मोदी ने अपनी पूरी की पूरी वार प्लानिंग को चीन पर शिफ्ट कर दिया है और नतीजा तो आप देखी ही चुके हैं उत्तरा खंड में चीन की सेना सीमा के अंदर घुसी तो जरूर लेकिन भारतिय सेना को देखते ही तुम दबा कर भाग गई तो दूसरी और अरुनाचल प्रदेश बॉरडर में जिन्पिंग के चूजे घुसे ही थे कि भारत ने उनको पटक पटक कर धोया अब हिमत ही जवाब दे चुकी है लेकिन चीन के इस दो साहस से अब मोदी रौदर अवतार में दिख रहे हैं एक तो मोदी ने जापान से लेकर अमेरिका के साथ तगड़ी वार प्लानिंग सेट कर ली है तो चीन का जबड़ा फाड़ने के लिए उसके ही मांद के नीचे महाविनाशक हतियारों का जखीरा तैनात करने का मूड बना लिया है ताकि जिनपिंग की मुंडी उपर उठते ही उस पर हतोड़ा चलाया जा सके इतना ही नहीं पाकिस्तान का भी ताविज बनाने के लिए वो प्लान तयार हो चुका है जो एलोसी पर कब्र खोद देगा ठीक से कहें तो एक तरफ चीन को समंदर में डुबोने से लेकर बॉडर पर भस्म करने का खाका खिंच चुका है तो दिल्ली में बैठी मोदी सरकार ने हर उस प्लान को आगे बढ़ा दिया है पाकिस्तान के भी चीथड़े उड़ा सके दोस्तों इसके लिए भारत के पास वैसे तो एक से बढ़ कर एक ताकतवर हथियार मवजूद हैं लेकिन मोदी ने उसी किलर कॉंसेप्ट को हवा दे दी है जो अगर चला तो फिर ना चीन पानी मांगेगा और ना कोई उसे इसकी सुनामी से बचा पाएगा चुकि दोस्तों चीन हर तरह की मिसाइल ने तैनात करने में लगा है लिहाजा भारत में भी अपने तुरूप के पत्ते निकालने शुरू कर दिये हैं भारत ने भी ब्रम्होस अगनी 5 और के 4 मिसाइलों के बाद अब उस मिसाइल को लेकर भी एलान कर दिया है जिसे आप तबाही का दूसरा नाम कह सकते हैं यह अपने दम पर शहरों का चूरूप बना सकती है दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इसी मिसाइल की एक एक बात बताने वाला हूँ जिससे चीन तो क्या पाकिस्तान की भी हालत पतली है लिहाजा वीडियो बिना स्किप किये देखते रहिए LAC से लेकर समंदर तक चीन का बना ताबीज दोस्तों भारत अगनी 5 मिसाइल बना चुका है कुछ दिन पहले इसका फाइनल टेस्ट भी होने वाला था लेकिन उसे रोक कर आकाश प्राइम सिस्टम का टेस्ट किया गया जो इसराइल के आईरें डोम की तरह काम करता है यह भारत के उपर आने वाली हर आफ़त को खाक करने का माददा रखता है लेकिन दोस्तों इसी के साथ भारत एक और बड़ी तयारी कर चुका है जिसका नाम है महा विद्धवनसक के फाइब और के सिक्स मिसाइल दोस्तों मैं आपको इन दो मिसाइलों के बारे में एक एक बात बताने वाला हूँ लेकिन उससे पहले आपको बता देता हूँ कि इस किलर सीरीज की मिसाइलें असल में भारत के लिए क्यों जरूरी है तो दोस्तों देश के पूर्व राश्रोपती और मिसाइल मैन के नाम से पहचाने जाने वाले डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम के सम्मान में इस मिसाइल सीरीज का कोड नेम के रखा गया है इनको किलर मिसाइले कहते हैं इन्हें नुकलियर सबमरीन अरिहंत शेनी से लाँच किया जाता रहा है इस सीरीज की मिसाइल का मकसद देश में थल, जल और हवा से परमानुशक्ती वाले हतियारों के प्रक्षेपण के खिशमता हासिल करना है के सीरीज सबमरीन लाँच बैलिस्टिक मिसाइले होती हैं इन्हें रक्षा रिसर्च और विकास संस्थान यानी DRDO ने विक्सित किया है इन मिसाइलों के विकास का कारिकरम 1990 के दशक में शुरू हुआ था और यह भारत की उस महत्वकांक्षा का हिस्सा था जिसमें देश को जमीन, समुद्र और हवा से लौच की जा सकने वाली न्यूकलियर क्षमता के मिसाइलें विक्सित करना थी यह मिसाइले सबमरीन यानि पंडुबियों से लौच की जा सकती हैं इसलिए अब एक शक्रित, हलकी, छोटी और पकड़ में ना आने वाली हैं हलाकि के सीरीज की ज्यादा तर मिसाइले सबमरीन लौच की ही हैं लेकिन इसके जमीनी और हवाई वेरियंट भी डियार डियों ने विक्सित किये हैं दोस्तों ये तो आप भी जानते हैं कि भारत की मिसाइलों को लेकर नीती ये है कि वह इन से हमले की पहल नहीं करेगा इसके बावजूद दुश्मन को जवाब देने के लिहाज से और सुरक्षा को मजबूत करने के लिए त्री स्तरिया न्यूकलियर शक्ती के विकास में इन मिसाइलों का होना बेहत जरूरी है सी बेस्ट अंडर वाटर न्यूकलियर क्षम्ता से लैस हमलावर मिसाइले होने से भारत के पास परमानु शक्ती के लिहाज से ताकत दोगुनी हो जाती है इन मिसाइलों की एहमियत यह भी है कि ये नकेवल पहले हमले में सर्वाइब करती है बलकि जवाबी हमले में भी इस्तिमाल की जा सकती है अरिहंत क्लास की सम्मरीनों के जरिये ये परमानु वेस फोटक वाली मिसाइले लौच की जा सकती है चीन के साथ बढ़ते तनाव के चलते इनका महत्व और बढ़ जाता है क्योंकि लद्दाख में चीन के साथ भारत का तनाव चल रहा है चीन लगातार LAC पर खतरनाक मिसाईल ने तैनाद कर रहा है लिहाजा भारत भी चीन को करारा जवाब देने के लिए अपनी घातक मिसाईलों को LAC पर तैनाद कर रहा है भारत ने साल 2020 में कुछ ही महीनों में दरजनों ताकतवर मिसाइलों का टेस्ट किया तो इस साल भी एक के बाद एक खतरनाक मिसाइलों का टेस्ट कर चुका है फिर चाहे बात आकाश प्राइम की हो, निर्भय मिसाइल की हो, रुद्र की हो या फिर ब्रम्होस के एडवांस्ट वर्जन की भारत एक साथ कई भविश्य के मिसाइलें भी बनाने पर काम कर रहा है K-सीरीज की महा मिसाइल बनाने में जुटा DRDO K-5 और K-6 के नाम से काप उठे चीन और पाकिस्तान अगनी 5 के बाद K-Plan ने उड़ाए जिन्पिंग के होश चीन पिछले कई महीनों से भारत को गीदर भवकी दे रहा है अपनी मिसाइलों और बमों से डराने की कोशिश कर रहा है जिसके जवाब में भारत समंदर में चीन के हर इरादे को खाक करने वाली K-4 मिसाइल बना चुका है जो परमानू हमला करने में सक्षम है भारत इस बैलिस्टिक मिसाइल का सफलता पूरवक टेस्ट भी कर चुका है जिसके बाद तो भारत या नौसेना की ताकत अजे हो चुकी है हलाकि भारत के पास कम रेंज यानि कम दूरी की K-15 सबमरीन बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद थी जो 750 किलोमेटर की दूरी तक परमानू हमला कर सकती है लेकिन K-4 ने तुफानी ताकत दे दी है और अब तो DRDO भविश्य के मिसाइलों पर काम कर रहा है और भविश्य के ये महाविनाशक योद्धा है K-5 और K-6 K-5 की रेंज 5000 किलोमेटर है जबकि K-6 की रेंज 6000 किलोमेटर से ज्यादा है मतलब ये दोनों ही चीन के हर शहर को तबाह कर सकती है वो भी समंदर के रास्ते बहुत ही शातिराना अंदाज में बिना किसी हलचल के और एक ही जटके में दुश्मन को घेर कर उसका काम तमाम कर देती है K-5 मिसाइल के क्षमता एक टन विस फोटक की है मतलब एक ही जटके में पूरा पाकिस्तान साफ हो जाएगा तो K-6 Solid Fuel MIRV सक्षम मिसाइल है जिसका मतलब ये है कि एक मिसाइल फाइर होगी तो कई मिसाइलों में तब्दील हो जाएगी K-6 की क्षमता दो से तीन टन विस फोटक ले जाने की है हलाकि दोस्तों भारत ने जो K-4 मिसाइल बनाई है उसकी मारक क्षमता भी बढ़ा कर 5000 से 8000 किलोमिटर की जा रही है ये K-4 मारक 2 मिसाइल भी चीन और पाकिस्तान के लिए किसी अद्रिश शेकाल से कम नहीं होगी चीन के लिए भारत के मिसाइल शक्ती एक चैलेंज है चीन के पास बेशक भारत से ज्यादा घातक और लंबी दूरी के मिसाइल है लेकिन अब भारत मिसाइल के क्षेतर में के सीरीज को आगे लाकर अपनी ताकत को कई गुना बढ़ा चुका है चुकि दोस्तों पाकिस्तान और चीन दोनों ही पॉडोसी और दुश्मन देशों ने भारत के खिलाफ समुद्र में युद्ध के मोर्चे पर हैं एक तरफ चीन परमानुक शम्ता वाली कई सम्मरीन विक्सित कर चुका है साथ ही वो पाकिस्तान को भी मिसाइले देने में लगा है लिहाजा भारत की ओर से जवाबी कार्रवाई के लिए के फैमली के मिसाइले बेहद जरूरी है पाकिस्तान पर तो वैसे भी भारत का पलडा भारी है नवंबर 2018 में INS अरिहंत पूरी तरह ओपरेशनल हो गया था तब पियमोदी ने कहा था कि जो देश परमानु शक्ती को ब्लैक मेलिंग और धमकी के लिए इस्तमाल करते हैं उन्हें जवाब देने के लिए ये बहुत बड़ी सफलता है दोस्तों आपको बताता हूँ कि के फैमली के मिसाइले बेहत सीक्रेट तरीके से बनाए गई है लिहाजा इनके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं दी गई है लेकिन इन्होंने चीन की चूडियां अभी से टाइट कर दी है इन घातक मिसाइलों को तयार करने के पीछे भारत की मनशक केवल अपने दुश्मनों को ये बताना है कि वो सरहद लांगने की कोशिश ना करें बुलिटिन ओफ एटॉमिक साइन्टिस्ट में प्रकाशित एक रिपॉर्ट के मताबिक साल 2017 डोकलाम विवाद के बाद भारत ने अपने परमानू रननीती का ध्यान पाकिस्तान से हटा कर चीन पर केंद्रित कर लिया है इसके अलावा भी भारत कम से कम तीन ऐसे हतियारों का निर्मान कर रहा है जो उसे चीन के खिलाफ बड़ी ताकत देंगे इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की परमानू नीती पहले सुरक्षात्मक थी लेकिन अब मूदी सरकार के आने के बाद से ये आक्रामक हो गई है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत के पास आठ हतियार ऐसे हैं जिन से कभी भी परमानू हमला किया जा सकता है इन में से हवा से हमला करने वाले दो हतियार जबकि जमीन से हमला करने वाले चार बैलेस्टिक मिसाइल प्रणाली और दो समुद्र आधारित बैलेस्टिक मिसाइल प्रणाली शामिल हैं इसके अलावा कम से कम तीन हतियार विकास की प्रक्रिया में हैं भारत तेजी से परमानू वारहेड ले जाने में सक्षम कई अन्य मिसाइलों का निर्मान भी कर रहा है। इसमें जमीन से दागे जाने वाली अगने 6 मिसाइल और पंडुब्यों से फायर की जाने वाली K5, K6 मिसाइल शामिल है। भारत में अगनी 5 मिसाइल के परिक्षन की प टेस्ट भी कर चुका है जो एक हाइपरसूनिक मिसाइल है। इसकी रफतार मैक सेवन यानी 8,643.6 किलोमेटर प्रति घंटा है और यह 289 किलोमेटर की रेंज में मौजूद दुश्मन के छक्के छुड़ा सकती है। इस मिसाइल को वार्शिप, पंडुबी, एयरक्राफ्ट और जमीन से लॉंच किया जा सकता है। दोस्तों भारत में पिछले दो सालों में बहुत से मिसाइल टेस्ट किये हैं लेकिन उनमें से कईयों को सीक्रेट रखा गया है। जिसमें अगनी 6, सूरिया, के 5, के 6 और काली विपन शामिल हैं। इसके पीछे की वज़ा ये है कि च उसका नाम आते ही अमेरिका की सुलक जाती है और वो इस काम में अडंगा लगाना शुरू कर देता है। और शायद यही वज़ह है कि भारत अपनी के सीरीज और अगनी सीरीज की मिसाइलों को गुप-चुप तरीके से तयार कर रहा है। वैसे इस मामले में आप क्या कुछ सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताएं।